Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको घर पर ही बिना किसी खर्चे के, एक भी रुपए का खर्चा नहीं है और बिल्कुल मार्केट जैसा पोछा बनाना सिखाऊंगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पोछा बनाने के लिए मैंने ये कॉटन की मैक्सी ली हुई है, यानी कि जो टी शर्ट वाला कपड़ा आता है उसी कपड़े का हमें पोछा बनाना है। उसका स्ट्रेचेबल भी होता है और ज़्यादा अच्छा बनता है। तो सेम टी शर्ट वाले कपड़े में ही स्ट्रेचेबल मेरे पास ये पुरानी मैक्सी पड़ी हुई है जो कि यूजलेस है, इसी से हम पोछा बनाएंगे। अगर आपके पास इस तरह की मैक्सी है तो आप उससे बना सकते हैं या फिर आप कोई भी टी शर्ट से भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्योंकि इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा है तो मैं इसे बीच से कट कर लूँगी, यानी कि टी शर्ट के नाप का ही हमें इसे रखना है। सबसे पहले मैं अपनी ज़रूरत के अनुसार इस मैक्सी को इस तरह से कट कर लूँगी। ये देखिए, आधा मैं इसे कट करूँगी, यानी कि टी शर्ट के नाप का ही हमें इसे रखना है। आप बड़ा बनाना चाहें तो आप दो टी शर्ट का इस्तेमाल करके बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इसे कट कर लिया हुआ है। अब हमें इसके एक एक इंच की पतली स्ट्रिप्स कट करनी है। तो इसे नाप करके एक इंच में निशान लगाइए और इस तरह से हल्का सा कट लगाते हुए, ऐसे पहले थोड़ा सा कट लगाना है, फिर आपको इसे पकड़ के खींच देना है तो ये एकदम अच्छे से निकल जाती है। तो ये देखिए, ऐसे थोड़ा सा कट किया मैंने। इस तरीके से हमें इसकी स्ट्रिप्स निकालनी है और इन्हें अलग-अलग करके रखते जाना है। तो इसी तरीके से पूरी टी शर्ट से हम कट करके तैयार करेंगे। ये देखिए, मैं आपको दूसरा दिखाती हूँ। एक इंच की दूरी पर ही लगाना है निशान, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, नो प्रॉब्लम। ये देखिए, आपको पूरे में कैंची चलाने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह से खींच दीजिए, बहुत ही आसानी से निकल आता है और साथ में इसकी लेंथ भी खींचने से थोड़ी सी बढ़ जाती है क्योंकि ये कपड़ा बहुत ही स्ट्रेचेबल होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसकी ये पतली पतली स्ट्रिप्स काट के तैयार कर ली हुई हैं। अब आगे के स्टेप में क्या करना है कि एक एक स्टेप्स को पकड़ करके आप इसको इसे खींचना है, यानी कि थोड़ा सा लंबा करना है। इससे ये एकदम गोल गोल सा दिखने लगेगा। ये देखिए, सारी स्ट्रिप्स को इसी तरीके से खींचना है और एक तरफ रखते जाइए। तो यहाँ पर हमने इन सारी स्ट्रिप्स को इस तरह से खींच के तैयार कर लिया हुआ है। इनकी लेंथ भी थोड़ी सी बढ़ गई है। अब यहाँ पर आप कोई भी मेज़ ले सकते हैं। मेरे पास ये चेयर है तो मुझे इसी में ठीक लगा। कोई भी जगह आप इसे बांध सकते हैं। एक जो मजबूत स्ट्रिप्स हो आपको इसे इस तरह से बांध देना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। और इसकी जो एक स्ट्रिप्स की जो लेंथ है वो लगभग थर्टी टू इंच के जितनी है।
इस तरह से आपको पकड़ना है बिल्कुल बराबर करके और इस तरह से हमें इसमें नॉट लगानी है और इसे बिल्कुल किनारे करते जाइए और खींच कर इसे टाइट करते जाइए। ये देखिए इस तरह से, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, बहुत ही सिंपल है। आप जब करोगे ना तो आपको बहुत मज़ा आएगा और जब पोछा बन के तैयार होगा ना तो आपको यकीन भी नहीं होगा कि वाकई में ये घर का बना हुआ पोछा है। तो ये देखिए इस तरह से हमने पूरे इसमें इस तरह से बांध दी हुई है। आप जितना बड़ा पोछा बनाना चाहते हैं आप इसमें और ज़्यादा स्ट्रिप्स जोड़ जोड़ के बड़ा पोछा बना सकते हैं। फ़िलहाल मैं आपको छोटा पोछा बनाकर ही दिखा रही हूँ। ये देखिए नीचे से ये थोड़ा सा छोटा बड़ा है तो आप चाहें तो इसे ऐसे ही रख सकते हैं, बट मैं वीडियो बना रही हूँ इसलिए मैं इसे नीचे से भी थोड़ा सा कट करके बराबर कर दूँगी। तो इस तरह से थोड़ा सा चेयर को ऊपर कर दीजिए ताकि आप इसे बिल्कुल इक्वल काट पाएँ। तो ये देखिए मैंने इसे काट दिया हुआ है और अब देखने में ये नीचे से बिल्कुल इक्वल लग रहा है। अब हमें ज़रूरत होगी किसी डंडे की। तो ये मेरे पास वाइपर का डंडा पड़ा था जो कि मेरा वाइपर टूट गया था। आपके यहाँ भी ज़रूर कोई ना कोई डंडा मिल जाएगा या वाइपर में जो लोहे की रॉड लगी होती है आप उससे भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसकी मैंने स्लीव्स निकाल ली हुई थी, यानी कि इतना कपड़ा हमें चाहिए है। तो जैसा आप वीडियो में देख पा रहे होंगे इस तरह से इसे कॉर्नर को दबाते हुए टाइटली फोल्ड करना है। ये देखिए एकदम से अच्छे से टाइटली फोल्ड कर दीजिए। और इस तरह से टाइट फोल्ड करने के बाद आपको एक स्टिप से अच्छे से बांध देना है। टाइटली बांध दीजिए ताकि ये खुले नहीं, एकदम अच्छे से खींच के बांधना है। और गांठ लगा दीजिए। थोड़ी सी जो पट्टी है उसे ऐसे ही रहने दीजिए, कट नहीं करना है क्योंकि हम इसे लास्ट में कट करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें दो गांठ लगा दी हुई है। अब जब हम इसके ऊपर इसे बांधेंगे तो ये बिल्कुल भी खिसकेगा नहीं। ये देखिए एक साइड को इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा रखना है। इसके बाद ये जो हमने स्ट्रिप्स वाला तैयार किया हुआ है, एक तरफ से हम इसे, ये जो लंबी स्ट्रिप्स है इसमें बांध देंगे। तो एकदम किनारे से चिपका के बांधना है अच्छे से, एकदम टाइट गांठ लगाइएगा जिससे कि ये खुले नहीं। ये देखिए इस तरह से। और जैसा आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है कि ये जो स्ट्रिप्स हैं नीचे की तरह रखनी है और लगभग इसे तीन इंच की ऊंचाई से ही आपको बांधना है, यानी कि डंडे के बिल्कुल नीचे से नहीं बांधना है। और टाइटली खींचते हुए आप इसे रोल करते जाइए इस तरह से। और ये जो बचा हुआ पार्ट था उसे थोड़ा सा ऊपर को रखिएगा, इससे हम बाद में नॉट लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से टाइटली रोल करने के बाद, फोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है कि इसमें अच्छे से गांठ लगा देनी है।
अच्छे से लगाइएगा ताकि ये खुले नहीं और बिल्कुल भी नहीं खुलता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो पोछा है बन के तैयार है, बट अभी हमें इसमें थोड़ा सा काम करना है। ये जो डंडा थोड़ा सा आपको दिख रहा है उसी दूरी पे हम इसमें इस तरह से बांध देंगे। आप इस तरह की किसी डोरी से भी बांध सकते हैं। इसको जो निकले हुए पार्ट है उसे दबा दीजिए अच्छे से ताकि एकदम देखने में अच्छा दिखे। और ये जो टाई है, टाई से हम इसे कस के बांध देंगे। अगर आपके पास टाई नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इस तरह की इसी की एक डोरी से बांध सकते हैं। तो मैं इसे टाई से अच्छे से कस दूंगी। ये देखिए, इस तरह से अच्छे से कस दीजिए। चाहें तो इसे आप इस तरह से कर सकते हैं या कट भी कर सकते हैं। तो ये अच्छे से सेट नहीं हो रहा था इसलिए मैं अब इसे कट ही कर देती हूँ। तो बस आधा इंच लगभग छोड़ दीजिए और कट कर दीजिए। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा एकदम फ्री कॉस्ट का पोछा बनके तैयार है। एक भी रुपए का खर्चा आपका नहीं लगेगा। घर में बहुत सी टी शर्ट पड़ी होंगी बच्चों की, आप उससे बहुत बड़ा सा पोछा बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर कम स्ट्रिप्स का इस्तेमाल किया हुआ है, अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपका और भी बड़ा पोछा बनेगा। तो अब इसे इस्तेमाल करके भी देख लेते हैं। तो पहले हमें पोछा को इस तरह से गीला करना है और ये बिल्कुल वैसे ही काम करेगा जैसे कि मार्केट का पोछा करता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितने फ्रीली एकदम अच्छे से मूव हो रहा है। तो देखा ना फ्रेंड्स, कितना आसान है घर पर पोछा बनाना, वो भी बिल्कुल फ्री में। I hope कि आपको ये तरीका पसंद आया होगा, तो ट्राई ज़रूर करिएगा और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।